ज्योतिबा फूले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली के प्राइवेट परीक्षा फॉर्म कब आएंगे, आज की इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। वैसे तो हम ऑलरेडी 10 से 15 बार इस बारे में आपको जानकारी दे चुके हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स को जानकारी नहीं मिल पाती तो वो स्टूडेंट्स लगातार कमेंट्स और मैसेजेस करते रहते हैं। तो उनके लिए एक बार फिर से बड़ी अपडेट आ चुकी है आपके प्राइवेट परीक्षा फॉर्म से रिलेटेड। यूजी और पीजी के प्राइवेट परीक्षा फॉर्म कब भरे जाएंगे, इंप्रूवमेंट परीक्षाओं के result kab ayenge, सारी चीज़ें हम विस्तार से जानेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको बता दें, आपके प्राइवेट परीक्षा फॉर्म तभी आएंगे जब पहले इंप्रूवमेंट परीक्षाओं का result आ जाएगा। तो पहले क्या आएगा, पहले इंप्रूवमेंट जो परीक्षा हुई है आपकी यूजी और पीजी कोर्सेज में या फिर अदर कोर्सेज में, ठीक है, इन परीक्षाओं के result जारी किए जाएंगे। इसके साथ ही एक चीज़ और हम यहाँ पर आपको बताएं, अगर अभी तक आप WhatsApp GROUP पर ऐड नहीं हुए हैं तो इसकी जो लिंक है वो नीचे comment बॉक्स में दी गई, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आपकी इंप्रूवमेंट परीक्षाओं के result के बारे में, तो इसी महीने के लास्ट तक आपका जो result है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी हो सकता है। ठीक है, ये कौन सा महीना चल रहा है, चल रहा होगा शायद नवंबर का महीना, ठीक। तो नवंबर के महीने के अंतिम सप्ताह तक आपकी इंप्रूवमेंट परीक्षाओं का जो result है वो जारी हो सकता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट्स को इस बारे में जानकारी मिल सके। और इस महीने आपका result आ जाएगा इंप्रूवमेंट परीक्षाओं का, उसके बाद जो है वो आप मानकर चलिए कम से कम दिसंबर या फिर जनवरी में आपके private exam form university की तरफ से जारी किए जाएंगे और आप धड़ाधड़ अपने प्राइवेट परीक्षा फॉर्म भर पाएंगे। आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, चाहे आप किसी भी ईयर के स्टूडेंट्स हो, चाहे फर्स्ट ईयर का फॉर्म फिल करना चाहते हो, सेकेंड ईयर का, ठीक है, इसमें आपकी वार्षिक परीक्षाएँ होती हैं, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। प्राइवेट वाले स्टूडेंट्स की परीक्षाएं कैसी हो रही हैं अभी तक, वार्षिक ही हो रही हैं, यानी कि एक साल में एक बार एग्जाम हो रहा है। तो वो स्टूडेंट्स इस चीज़ का ध्यान रखें। आप मानकर चलिए कि आपके जो प्राइवेट परीक्षा फॉर्म है वो लगभग लगभग या तो दिसंबर के लास्ट में या फिर जनवरी में ही आपके प्राइवेट परीक्षा फॉर्म आ पाएंगे। अब आप ये ना कहिए कि इतना लेट क्यों हो रहा है, अगर आपको लेट हो रहा है तो तुरंत आप कॉलेज में जाकर उन्हें बता दीजिए, ठीक है, किन्हें बता दीजिए, कॉलेज में जाकर बता दीजिए। यहाँ पर बताने से आपका लेट जो हो रहा है वो जल्दी नहीं हो पाएगा। जब आप कॉलेज में जाकर बताएंगे तभी कॉलेज वाले यूनिवर्सिटी को बताएंगे, तो यूनिवर्सिटी को जल्दी कर सकती है, ठीक। तो इसके लिए आपको कहाँ जाना है, अगर आपको ऐसा लग रहा है बहुत लेट हो रहा है तो तुरंत आपको अपने कॉलेज में जाना है, जिस कॉलेज से आप पढ़ाई कर रहे हैं या जिस कॉलेज से पढ़ाई करना चाहते हैं, जिस कॉलेज से एग्जाम फॉर्म भरना चाहते हैं। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और इसके साथ ही आपको बता दें, जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी प्राइवेट कोर्स कर रहे हैं, ठीक है, और उनका यहाँ पर अभी इंप्रूवमेंट फॉर्म भी पड़ा हुआ है फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर का, और वो अगले ईयर का फॉर्म भरना चाहते हैं एग्जाम फॉर्म, तो उनका फॉर्म भी इसी डेट में भरा जाएगा जो डेट अभी मैंने आपको बताई है, ठीक है, या तो दिसंबर के लास्ट में या फिर जनवरी में। कई सारे स्टूडेंट्स अलग से comment मारते रहते हैं कि मैं तो सेकेंड ईयर में हूँ, मैं तो फाइनल ईयर में हूँ, मेरा अलग बताइए, मैं तो अलग हूँ। आप अलग बिल्कुल नहीं हैं, आप एक साथ हैं। सभी students first year, second year, third year सब एक साथ हैं, सबके फॉर्म एक साथ भरे जाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.